कि यह रुकियां तो ए तहां गा रहा है तू तल्दी के लटा में नहीं है मेरे भी पत्ते बाट हमारा गेम चालू है तू कोन है वे अरे तीन पत्ती का दिवान हो या क्या तुम लोग ये बच्चों की तरह रमी खेल रहे हो बड़ी मुश्किल से जोकर मिला है शाहिद इस बार में गेम जीच जाओ तेरी शकल जोकर जैसी है तो जोकर तेरे पासी आएगा ना फिर से बत्ते बाट है इधर शान पत्ती नहीं दिखानेगा कि इस खेल का बादशाह हुम है कि आए यह सब क्या चौर रहा है पता नहीं भाई यह खेलने के जीद कर रहा है कोई ताश का दिवाना है ताश खिलने के वास्ते है इतना मारा मारी हाँ तो यह चक्कर है ओफर याद आया या तो उसकी बेटी दिरा के तुझसे बात करे या कोई मर्दा के तुझे सबख सिखा यही ओफर था ना तो ले मैं आ गया है फोड़ दो साले को कुछ लोगा वना हमें फटके पड़ेगे चलो यह साला तो माहिर फिलाडी निकला बाई लोग सॉरी बोल क्या रे ताओ में तो तुने कॉलर पकड़ा था माफिय भाद पकड़ के मांगेगा क्या चल पैर पकड़ चलो जो हुआ सो हुआ आप घर चलो इस समझ से परे ये ब्रह्मांड अद्भुत्चमतकारों से भरा है जहां आत्मा अमर है और शरीक जन्म लेके मृत्यू पाता है जिसने भी इस धर्थी पे जन्म लिया उसी अपने कर्मों का हिसाब इसी संसाद में पूरा करना पड़ता है बंगार राजू की आत्मा धर्थी पर आकर अपने अधूरे छोड़े गए कामों को पूरा करने के बाद आज फिर यमलोग जाने वाली है और बता हमारे यम बॉस कैसे है तुमोंने कैसे जानते हो अरे अपने जीनी है यहां पहला चकर थोड़ी है पहले भी आ चुका हूँ मैं दो दो बार वो कैसे अरे लंबी कहानी है बई अरे ये कहा ले आए नर्ग जैसे तो नहीं दिख रहा ये स्वर्ग लोग है यमराज के ओडर्र है कि तुम्हें नर्ग लोग से स्वर्ग लोग में शिफ्ट किया जाए मतलब दर्शन होंगे सही कहा ना सही कहा फिर तो जीवन सफल हो गया चलो जी धन्यवाद अर्ग लोग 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 जवाद कर दो अज़ अगर खर रहल आव कि अज़ देख को नगा में अज़त आब को आतार रहला में आए है। लेड्यों सेरा बाज़ी सेरा बाज बाजिशा वाज़ês लेड्यों सेरा बाज बाज़ी बाज़ी वाज़ी हाई सुआट सुर्जर रखज और को में पाल अब रफदी जर रफजार हमाट जर राफजार हमाट लवड़ लुग नर रफजार हमाट अर फ्टो तुरसे हैंelnे तुरसे हैं अएगरो कि पार हैं झाल आज विश्णु जी कुछ विचलित दिख रहे थे काली शक्तियों के कारण उन्हें रोकना ही होगा हमें शिव जी उन्हें दंद स्वरूप अपने तीसरे नेत्र से भस्म कर देंगे स्वामी कुछ अशुब होने वाला है क्या अशुब होने वाला है एक समस्या ने जन्म लिया है इस समस्या कोई समाधान है समाधान ने भी जन्म ले लिया है क्या समस्या और समाधान में कोई रिष्टा होगा क्यों नहीं जन्म और मृत्यू उत्पत्ति और विनाश ये सब विष्णुजी की लीला है ये बंगार राजु का बेटा रामू है और ये उनकी पत्नी सत्य भावा सम बहुत खुश थे पर तब ही ये खुशी दुख में बदल गई रामू की पत्नी सीता का देहान्त हो गया उस मासोम बच्चे को रामू और उसकी मा सत्य भावा ने नाम दिया बंगार राजु उसी दोरान उसके पड़ोसी रमेश के घर में एक देटी ने जन्म लिया जिसका नाम रखा नाग लक्ष्मी बहुर शुब नक्षत्र में जन्म लिया है दोनों ने अगर इंग दोनों का विवा हुआ तो साक्षा शेव और पारवती जितना पवित्र और सुखी रिष्टा होगा इन दोनों का ये बात है हाँ बिलकुल रमीश बंगा राजु और नाग लक्ष्म की जोड़ी शिव पारवती की जोड़ी होगी दोनों की शादी करवा दे अरे अभी अभी तो नाम करन संसकार हुआ है रुग जोड़ पंडेत विवारा की सला तो देदी पर विपत्ती के बारे में नहीं बताया उनमें साप और नेवले जैसी शत्रुता होगी उन्हें अगाह करो कुंडली में ऐसा नहीं है स्वामी कुंडली मनुष्च बनाता है और भाग के विधाता लिखता है अंगारों पर चलना होगा उन्हें सुनो मा रामू अब मेरा मन नहीं लगता है आपर बस अपने काम में विजी रहूँ यही अच्छा है मेरे लिए सोच रहा हूँ यूएस चला जाओ वही चौप करना मेरे लिए सही होगा जब भी वक्त मिला करेगा आजाया करूँगा समझ सकती हूँ तुमका हो तो तुमारी दूसरी शादी करवा देती हूँ बिटा सीता की यादों के साहरे ही जी लूँगा मा रही इस बच्चे को पालने की बाद सत्य भामा ने मा और बाप दोनों का फर्ज निभाया बड़े भारी मंद से उसे स्कूल में दाखिला दिल वाया इतने अच्छे दिन पर यह आसूँ एक नन्मी सी जान पर स्कूल की बढ़ाई का इतना बोच बढ़ाई बोच लगती है वो देखो फुदक फुदक कर मेरी बेटी कैसे जा रही है वो लड़की है, हालात से समझाता कर लेगी आओ बेटा, बहाँ लड़कों के बीच बैठा यह हार मुझे देदो, जाओ जाकर बैचा बेचा बेचा बेटा, जाओ अरे वा, पूरा अपने दादा जी पे गया है अरे आदी, बंगार राजु ने इसी स्कूल में एडमिशन लिया है उसका खयाल रखना बेटा बंगार राजु का जन्दिन उसकी दादी उत्सव की तरहें बनाती थी पूरे गाउं को भोजन करवाकर मंगार राजु और नाग लक्ष्मी की दोस्ती शुरू होने से पहले ही ये सुनकर चोटी सी नाग लक्ष्मी को एक दमाकेदार आईडिया सूझा ये सब क्या है नाग लक्ष्मी? तूद, मखन, बदाम, पिस्ताग, किश्मिश, फलो और सबजिया भी है मास्टर जी, आज क्लास मॉनिटर का फाइनल सेलेक्शन है ना? हाँ बेटर ठीक है मास्टर जी तो इस साल की क्लास मॉनिटर सबसे होनहार स्टूडन्ट, हमारे सरपंज की बेटी, नाग लक्ष्मी चुनी जाती है नाग लक्ष्मी, क्लास लीडर ठीक यू, मास्टर जी, ठीक यू, ठीक यू, ए बंगार राजू, लड़कियों के बीच के बैठे हो तुम, वहाँ बैठो, मुझे बताने वाली तू को ने? मैं क्लास मॉनिटर हूँ लीडर लगती हो लीडर कहाँ तुने मुझे तुपड़ बाराई बंगार राजू और नाग लक्ष्मी रोज लड़ाई करते उन दोनों को रवेश और सत्य भामा भी शांत नहीं कर पाते थे हम इनके शादी करवाना चाहते हैं ऐसे तो पहले दिन ही तलाक हो चाहता यह तो प्रैक्टिस चल रही है सत्य भामा ने वो देख लिया जो उसे नहीं देखना चाहिए था बंगा राजू बाबू तबला बजाओना हर्मोनियम बंगा राजू सर डान्टा कुटडडणा यह कौन सी ताल है अरे मेरा बांगुडू कितने सालों से संगीत सीख रहा है यह ताल नहीं खेल है डान्टा कुटडडणा ना ना आ जाओ अपसराओ रूफ सुद्रियों शुरू करें कबड़ी अति उत्तम हार गया सत्या तुम और यहां इतनी जल्दी राम नाम सत्य हो गया मेरी मौत से दुखी हो या मेरे यहां आने से क्या चल रहा है यह इतनी सारी लड़कियों के साथ गुलचर उड़ा रहे हो गलत समझ रही है माते यह कबड़ी खेल रहे हैं स्वर्ग में सभी की दभी इच्छाय पूरी होती है इनकी यह नारा जी अपना मुखमंडल बंद रखिये ओ तो यह है तुम्हारी इच्छाय पस्किया बेटा तू हां तुम्हें साधिया बहुत पसंद है ना वहां नीचे दुकान पर जाकर खरीदनी परती थी तुमको य तक यह प्रेम के सागर में गोते लगा रही थी अब यह बैट कर निहारेंगी सुभा हुया शाम दिन हो या रात ये बस आपके सुंदरता के रांग गाते रहते हैं दीदी और एक बार दीदी कहा तो तो देरी जबान खीच लूगी अरे सुनिये जी यहां इनके साथ मिलकर मुझ पर ही हस रहो मुझे भूल गए ना मौज मस्टी का असली मज़ा तो तो तुमारे साथ है मेरी क्या होता है पतलब हरी बरी थोड़ी खिली खिली मेरे जीवन की हरयादी है मेरी जाले मत नाम सुनते ही शर्मा जाती है शर्मा ता नहीं रही बलके गुस्से में टमाटर ये हया ये तबस्म किसी की भी जान लेने के लिए बहुत है है ना जाने मत अरे इस गुल दशी हुसन के आगे तो इंद लोक की सारी अपसराएं भी पानी बढ़ती है तुम भी ना एक नुमबर की फरेभी हो मुझे किस तरह से मनाना ये अच्छी तरह से जानते हो आजा अब ये बताओ नीचे सब के क्या हाल है अपना बेटा रामू उसे एक बेटा हुआ है अपने जोकर ने बेटा बैदा गिया सरूर वो भी जोकर ही होगा काश होता वो तो आप पर ही गया है अभी से अपने रंग दिखाना शुरू कर दिया है उसने उसकी हरकते देख पर ना होगा पहले उसे देख तो नू चलो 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 तो देखा बिल्कुल मुझ पर गया है करें मेरा कर नहीं है कुछ देख पहला कि मैं यहां पहुझे हूँ इतनी जादी बड़ा कैसे हो गया यहां का एक मिनट वहां का एक साल है अब मुझे मेरे पोते को देखने दो और बंगा राजू फूलों की सजावट कैसी लगी पहला क पार्ट राक्त है सब्सक्राइब यहां चल्ट पूलों को सोने के भाव में बेचा इसने कि अए अए अरे क्या हुआ अरे ममा मुझे दिखा ओ क्या हुआ तुम ठीक तो हो ना मोच आ गए अब इतनी सुन्दर हो तो नजर तो लगेगी न दादी से कहकर काला टी का लगवा लो कह दूँगी वैसे ये काम मैं भी कर सकता हूँ कैसे? क्यों बंगार राजू? गाउं के सारी लड़कियों को ऐसे ही फसा दे हो? अरे इसे फसाना नहीं क्या थे तो फिर? अगर लड़की ना चाहे तो लड़का उसे फसा ही नहीं सकता लड़का पसंद आ गया तो वो पटा लेगी फसाना तो बहुत छूटी सूच है पटाना अलग बात है अब तुम्हें ही देखो न ओ स्मार्ट चलो एक शर्ट लगाते हैं मैं रस्सी की चूँगी तो मटका फोड़ना अगर तो मटका फोड़ पाए तो पट जाओंगी अगर पटना चाहती हो तो फिर चलो लड़कियों की गेम डेंजरस होती है मरवाएंगी पूजा की तैयारी करते हैं चलो आजा आजा रुक क्यों गए नहीं फोड़ सकते हैं मैं नहीं फोड़ूंगा मटका वो फोड़ेगी देखते हैं हाही हाँ हाँ तैयों मैं अल्क करते हाँ करिद सकते हैं तैया है सकते है पूरा किशन कनईया निगला, जरूर मेरा नाम रोशन कनद डियर पेरेंट्स, आज ये मीटिंग हमारी लड़कियों के सिल्सिले में है, हम सबका एक ही दुश्मन है, बंगार आज जब वो छुटियों में गाव आता है, मेरे प्राण सोख चाते हैं, अब वो हमेशा के लिए रोट आया है, बेटी को घर पर बंद करके रखना होगा या हमें गाव छोड़ना होगा, हमें हमारी बच्चियों पर नजर रखनी पड़ती है, अरे शादी में जाएं, या मार्के गुमागर घर आ रहे है, वावा, तुम्हें देखकर सिर्फ अकर से उंचा हो रहा है, ऐसा क्या हुआ, गावं की सारी लड़कियों के माबाब, पूरे शहर में माइक लेकर तुम्हारी जाजे कार कर रहे है, बस क्या मामा, इतनी छोटी बात पर खुश होगा है, मैं दूर दूर तक शादी का कोई रादा नहीं, और मेरी शादी से किसको खुशी मिलने वाली है, बगियो मामा, आप ही बताइए, अम सभी को, अब दादी नहीं रही तो शादी करने का प्लान कैंसर, ऐसा नहीं बोलते है, बंगा राजू, इन सब को छोड़ो, चलो आओ आओ सब करने का वक्त हो गया है, खालता, हर बार तुम ही खाना खिलाओंगी, ये मेरा भी बेटा है, आज मैं खाना खिलाओंगी, तो मेरे साल देजो, आज तुम्हारे लिए तुम्हारी मन पसंद चीज़े बनाई है, फिश करी और राइस, इडली के साथ साभा, नारियल की च शादी करेगा, वो अपनी बीवी की मुठी में रहेगा, और सारी प्रोपर्टी हमारी मुठी में, अपने पोते के लिए बहुत बुरा लग रहा है मुझे, उसके लिए कच्छी लड़की ढूंडेंगे, माना तुम्हारी आखों का तारा है, लेकिन तुम्हारा ये काना ज कामत मारो मुझे, मुद्दे की बात करो, अरे तुमने तो मुझे काबू में कर लिया, लेकिन इस बे लगाम घोडे के लिए लगाम कहां से मिलेती, मिल गई है, अपने पुराने पड़ोसी की बेटी, काउं से पड़ोसी? वो रमिश यादे, वो अभी गाओं के सरपंज है हां, उनकी बेटी, नागलक्षमी, ये, जिन्दाबाद, जिन्दाबाद, नागलक्षमी जिन्दाबाद, हमारा सरपंज जैसा हो, नागलक्षमी जैसा हो, नागलक्षमी जिन्दाबाद, नागलक्षमी जिन्दाबाद, नागलक्षमी जिन्दाबाद, नागलक्षमी जिन दो पहलं हो और बैठ ये बेठै वी SAPS September 107 थारम चुनाव नार्धा है j partout पैसि क्यों जा अब में ठिकर इसका लोगो ने इनका मत मानों एक लगس अलग सिखाया.. इसका नान तो इनकी आख मेरे है। एक अए और क्या और किया क। प्रश्मी यह कहां से आटप का जटका देगा यहां कि वाया बनाराजी हूं ऐसी होपलेस ब्रेंदेस यूज्डरस लड़की चिराग लेके डूडों के तूब नहीं मिलेगी आप जब दो पापा वैसे बाद मेरा मतलब बाद एचल चल निकल यहां से धाइक्रम बेजे के सा अभी नेवर्दान बढ़को एसा एक्स्पियां जाल काला कांडिकार ओंत्रयं बगईयदाम है तुगंधिम पुष्टिवर्द्धनम कुरवारुका विभवंधनान पृत्यार्म अबला क्या होगा आधी नावदलक्षियों बंगाराजु फिर से लड़ पड़े जल्दी से पंचाय को फिस पर दो यह तोनों सुद्रेंगे नहीं मैं अभी आता है जाए बुले नाथ तो जब पता निया मैं कितनी बड़ी प्रचार करूंगी समस्या इंस्ट्रग्राम प इस बार लेड़ी इस रेजवेशन है लड़के दो इसे चैलेंज बद कर किसी और लड़की से चुनाव लड़ा देगा यह चुक्षा एक पांट साल में एलेक्शन होते हैं एलेक्शन में कई लोग खड़े होते हैं कभी-कभी लड़ाई भी हो जाती है पर उसका क्या इसी में गाउं की भलाई है हां हम ठीक है आदी ने कहां इसलिए मान रहा हूं मैं सुनले मुझे नेता की दिखाई ने तो तिरा सिर्फ फोर्द दो बोल रहा हूं मैं हुआ है कुद्टे बिल्ली जैसे जगड़ते रहते हैं दोनों जानी दुश्मन एक दूसरे के ये लगेगा साब हुआ है रहत में ये पत्थर मेले करेड़ में है हुआ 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 है माइनिंग ओफिसर को बुला, इसे चेक करवा रहा है सर, जैसा आप लोग सोच रहे हैं, ये कोई मामूली पत्थर नहीं है ये बेश कीम्ती नगीने है इसी वक्त आके लोजिकल डिवार्टमेंट को इंफॉर्म करना होगा उन्हें फोन करता हूँ, हलो सर, अन्बिलीवेबल सर इसे फेलीवेबल सरी अल्शाविडेंट को डिवागा इसे शुचिछा अन्बिलीवेबल सर्वाध्यू लोन भगवान ने दिये क्या तू नहीं सुद्रेगा अज मंदिर में कैसे आया बगवान पर विश्वास करने लग गया क्या मजा कर रहा गया पत्ते खलने जा रहा था गेम में हमिश्य जोकर की जरूरत पड़ती है न तो राम बबु कुले ने आ गया पता था यहीं मिलेगा सबाजी मांग लेगा क्या अब मंदिर आही गया तो जाके दर्शन भी कर ले नहीं रहने दे भाई तुझे तो पता है न अपना तो बच्पन से इससे 36 का आगड़ा रहा है पहले मा को मुझ से छीन लिया फिर दादी का नंबर लगा लिया पापा को दूर यह से भेज दिय अब मैं किसी और को दूर करना नहीं चाहता है इस लाइफ में इसके सामने सर जुकाने का दूर दूर तक कोई चांस नहीं समझ गया यह सदाशिव शंभू शंकरा अप है दोना यह तेरा शंकरा नित्यकर रहा नंदी खोके धुन में तेरी दास यह तेरा शंकरा वाँ रमेश अंकल इतने उदास क्यों लगए आजा क्या अंगल सब ठीक है ना हाँ सब ठीक है कुछ नहीं होगा आज उनका बहुत अप्पान हो है बाबू मेरी कारण मेरी दो एकड़ समीन है जिसे गिर्वी रकर मैंने उधार लिया जिसे चुका नहीं पाए तो जमीन हरप ली रमेश जी मेरी और से सुलाह करवाने गए तो उनका भी अप्पान किया उस गुड़े ने कहा कि समीन चाहिए प्रॉबलम मैं सुल जाओंगा और क्रेडिट तेरा भगवान ले जाएगा नया ट्रैक्टर लिया है ना पूझा कंटिन्यू कर उनके लिए मैं काफी है कि यहीं रुकिया था कि पहां जा रहा है तू जटी खेलता भी नहीं है मेरे भी पत्ते बाट हमारा गेम चालू है तू कौन है अरे तीन पत्ती का तिवाना हो या तुम लोग ये बच्चों की तरह रमी खेल रहे हो बड़ी मुश्किल से जोकर मिला है शाहिर इस बार में जी जाओ तेरी शकल जोकर जैसी है तो जोकर तेरे पास ही आएगा ना फिर से पत्ते बाट है इधर शान पत्ते नहीं दिखाने गार आख कि इस खेल का बाद्शाओ मैं है है मैं इदर कि आए योजा केज दिद करआ चाने सिह के घ्राइट करए है यां सोव्किल पासलिस के बाद्शाओ पार अवहर है है वह तो यह चैकल आए अफर याद आया? आँ या तो उसकी बेटी दिरा के तुझसे बात करे या कोई मर्दा के तुझे समख सिखा यही ओफर था ना? तुले में आ गया ऐ, फोड़ दो साले को यह साला तो माहिर फिलाड निकला भाई लोव सॉरी बोल क्या रे ताओ में तो तुने कॉलर पकड़ा था माफ़ी अब हाद पकड़ के मांगेगा क्या चल पैर पकड़ चलो जो हुआ सो हुआ अब घर चलो हमारी नागलक्ष्मी आज सरपंच बन गई है टेरिंग डैशिंग डाइनेमिक सरपंच नागलक्ष्मी बंगा राजू यह कुछ जादा नहीं हो गया ज्यादा नहीं महाज्यादा ऐसे खिलाएं इस यूग की महान नेता हमारी नागलक्ष्मी जी आप सेज पर आई और गोशब्द गया तालिया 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 नागलक्ष्मी जी आपने स्वागत है तू यह क्या कर रहा है फ्रंट सीप पर बैठकर तालिया बजाकर तमाशा देख रहा है हेड मास्टर ने बुलाया इस लिए बड़ा है अब पस और रुट हो गया गवार कहीं कह अच्छा आपकी सरपंच तो हूँ ही पर स्टूडेंट भी हो यह याद दिलाती रहोंगी इस ट्रेस से वाँ यह ही मेरी सिंपली सिटी हो ए सिंपली सिटी विंपली सिटी कुछ नहीं पबली सिटी है शाही पकर हो हेड मास्टर जी अब आपके वाख혁एगा लक्ष्मी ओ लक्ष्मी ओ अप लक्ष्मी नहीं महालक्ष्मी है है हमारी सरपंच इंसान महीं एक देवी है बाप रे बाप रे बाप रे बाप रे एडवाश्चर जी चम्चेगरी कुछ ज्यादा नहीं हो रही है ये मैंने नहीं उसने लिखा इसके लिए उसने मुझे दूद मक्षन काजू किसमिस पिस्ते के पेकेट दिये हैं इसकाओं का ओखरता सितारा है हमारी प्यारी नाग लक्षमिस मेरी मासूम बेटी पद्मा दोगने से लापता है कोई धून के लाओ उसे अरे यहीं कहीं होगी शाद रहिए अरे यह बंगार राजो भी सीट पे लई है मैं को बरबाद हो गया इस अब भी बहुत बहुत कि वह उसकी दाधी ने संसकार ही निए उसे क्या कर रहा है आज उस बंगा राचु के बच्चे को अच्छा पर ये मार खाएगा जिंदेगे बहुत बार के जुका हूं ये खेर हम तर्थरो और आतयु को प्रचु कषण सॉन अरो harvest अब हुए जल्दी अंद्र कर जूड़ो। जल्दी अंदर जाओ जाओ टीक है वह पकड़ा नहीं जाएगा ये तुम कैसे जानते करें कईयों को मैंने भी तो छुपाया है मतलब छुपाते देखा है बस एक का मिल जाए बंगा राजू बस एक रानी मिल जाए बूल जाए सुनाई नहीं देता हां क्या है सुबाराओ की बेटी तुम्हारे साथ आए थी ना कहा है वो मुझे नहीं पता ए औकात मेरे तू वरना तुझे सरपंच का पावर दिखाना पड़ेगा या तो उसे ढू हाना ही पड़ेगा चल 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 जा अपना काम कर चल अभी ढूर निकालती है कहां चुपाया है उसे मेरा प्राक कुछ कहा देखना किसी जाडबे तो नहीं लड़के ना चलो आग में थोड़ा आगी जालता है ए नागालक्ष्मी मिल गए क्या वो अरे यह हमारी सर्पंच मैडम है जरा नागालक्ष्मी देवी है महान है शक्तिमान नागलक्ष्मी जिंदाबाद जिंदाबाद ए बंगाराजू आज का ये दिन तो अच्छी तरह याद रखना इन सब के समने सर्पंच आजे शबत लेती है शबत होगी याद रखना बंग लक्ष्मी किसी का जोन नहीं सहेगी सब्सक्राइब लेकिन तुम्हारे पोते को अच्छी लड़की देगा को अच्छा अपने बेटी की शादी मेरे पोते से करवा दो ना अरे आपके लिए तो मेरी जान भी हाजिर है पर क्या है आँटी आपने दादा की जरू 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 जरॉक्स निकला है वो अबे चबाड गंजू मुझे इस मामले में क्यों भी जट रहा है पास ही बैठे थे प्लीज बुरा मत मानना तेरी तो इनकी बाद भी ध्यान मत दे अच्छा रमेश सुनना अपनी बेटी का हाथ मेरे पोते के हाथ में दे दे आपको पता नहीं बचपन से आज तक दोनों लड़ते आए हैं एक छट के नीचे रहे तो कुम्फू कराटे जूडो बॉक्सिंग हर दिन होगा फिर भी बेटी ने अपनी राय बदली तो मुझे कोई आपती नहीं किसी दिन उसका मूड देखकर उससे ये बात जरूर छेड़ूंगा कल सुबह जल्दी उठना है अब मुझे सोने दो आराम से सोजा रवेश नेन में क्या बड़ बड़ा रहो सत्यांटी मेरे सपने में आई सत्या सपने में अबलगी क्या वोली बंगा राजु और नागलक्ष्मी की शादी करा दो छुफे आया बड़ा शादी की बात करने वाला पानी पीयों तो यह सादी करवा देगा अभी के अभी धरती पर जाओ इसकी बेटी को राजी करो शादी करा की ऊपर आजाओ प्रित्वी लोग स्वर के अगल वगल महीं तो है, सुबह जाकर दुपैर तक लोटा हुगा अगर तुम नहीं गए ना, तो मैं अपनी जान दे दूँ बरने की दंकी, कितनी बार मरेगी मजाग कर रहा था मेरी हरे भरी इंदर देव मेरे चाचा तो है नहीं, पूनम की रात का अज़ार करो, उसी दिन अपॉइंट्मेंट मिलेगा, चला, मैं हूँ ना, आजा यमराज जी को मेरा प्रणा, इस वक्त यहां आने का कष्ट के उठाया शिवरात्री के दिन शिवलिंग का अभिशेक होगा प्रित्वी पर हर वर्ष शिवरात्री मनाई जाती है, पर इस वर्ष कुछ अशुब होने वाला है कोई अप्शगुन ना हो इसलिए, बंगा राजू की आत्मा को फिर से मृत्यू लोग भेजना होगा एक दैविक कारी के लिए, हम सभी को मिलकर ये कठोर निरने लेना ही होगा आत्मा को मृत्यू लोग भेजेंगे, किसकी आग्या से? शिव की आग्या से ओम नमस्षिभाए फिर तो भेजना ही होगा बंगा राजो, इंद्रो और यमरा जी यहीं आ रहे हैं आरे, यम बॉस, बड़े दिनों बाद देखे, कहां कुंगते इतने दिन? लर्क लोग के लिए ल्ल्स के साथ विजी थे क्या? तुम तो ऐसे बादे कर रहे हो, जैसी ये तुम्हारी चट्डी बढ़ी हो स्वामी, इन्हीं एक बार पृत्फी लोग पर जाने दीजिये ना हाँ, मैंने इसे समझाया था, ये कोई लुनावला खंडाला निये के सैटेडे संडे घूंकर आ जाओ कोई विशेश कार है? हमारे पोते की जिंदगी का सवाल है, जाने दीजिये ना प्रभू ये हो ही नी सकता है, इसको इतनी सी बात समझ में नी आ रहे तुम्हारी हर चाला के समझता हो, बंगाराजू अपनी पत्नी की बात सुनो, पत्नी की हर बात मानना तुम्हारा करतव ये है क्यों भावना की रों में बह रहे हो प्रभू? बंगार राजू निर्णाय हो जुगा है नीचे जाओ विवाह संपन्न करके लोटना उस लोग के कल्यान में ही इस लोग का कल्यान है दन्यवाद प्रभू हम चलो हम हाद हो गई मर के भी चैन ने मिलगा अच्छा हुआ जो वो मान गए अब शादी कराकर ही उपर आना हम आने मर जाओ तेरी सदपर ये कातिला ना आसी देखकर कैसा लगता है बताओ कैसा लगता है जैसे कोई बिजली कीतार सुर सुरी सी कुद कुदी सी कर रही है घर्ट अरे बहुत होगे रेलगाडी इसले कहाना खालो और भी अरे जब्सक्राइब फ़यला खतब ऑर एक ये आपकर की पुड़ी हाना ढटा हो रहा है कि अरे इतनी जल्दी में कहां जा रहे हो आज का घर में टिकते ही नहीं हो अरे बंगार राजू जब से तुम्हारी दादी गुजरी है दिन रात तुम्हारी प्रॉपटी की देखबाल कर रहे हैं हिसाब लिखते लिखते आखों में छाले पड़ गये पर क्या करें करना पड कब दिल भाई हिसाब तो देखना पड़ेगा मेरी कसम चाहे कुछ भी हुजाए तो यह रहे दो लाख रुपए यह एक लाख कीडे मारने की दवाई के लिए यहां कीडे ज्यादा ही बड़े हैं इतने हैं अब आब बताओ जिंगे का ताला पचास एकर में फेला हैं सोचा हर जिंगे से सौ जिंगे पैदा होंगे पर ऐसा नहीं हुआ फिर उने वाईगरा वाली दवाई भी खिला के देख ली और बारा ही बढ़े ओ अच्छा पर केजी बीस रुपए सर्फ बीस रुपए अरे जिंगा है कोईनुर का हिरा नी चोटा कहीं का यह मुनाफ़ा और य पचास रुपए है कुछ तीस रुपए और चुछ बीस रुपए है किया भीस रुपए भेल मचली नहीं पीज रहे हैं इतनी महींगी इनके कपड़े उतार के मारना चाहिए इनको तो फिश्की कमाई हुई दो लाख रुपए और यह खरचा किया यह आम हम खा सकते हैं? लाउस करो होगी क्या? बंगा राजु के परमिशन की बिना नहीं ले सकते हैं चलो लाओ दो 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 और घर के अंदर जा के खेलो चलो बाबाओ आ बीना दो थे तो इस साल का हिसाब क्लियर हो गया यह पचास अदर उपे रख लो पॉकेट मनी के लिए बागी पैसो की मैं अफडी करवा देता हूँ यह दोनों आम धोके खा लेना नहीं नहीं छोड़ो मैं धोके भीजवा देता हूँ बाप रे अकाउंट सम्हालना कोई बच्चों का खेलने यह बहुत मेनत लगती है इसको अचानक क्या हो गया पचास एकड़ में हजार नारियल होते हैं हमारे पास सो एकड़ है तो हुए एक लाग एक नारियल का 10 रुपया तो कहां है कीड़े मारने में अगले सवाल का जवाब तुम्हें ही देना फिश फार्मिंग पर तुग्यान ज़ाड़ रहा था समझा रहा था हर मचली का प्राइस मुझबानी आ दे तो बड़ी मचली का कितना है वो बड़ी मचली 50 और चोटी मचली फ्री में देता है क्या है और यहां पर यह काम खाने के लिए तुम मेरी पर्मिशन का नाटक कर रहा है हमने आपका नमक जो खाया है ऐसे घोटाले फिर कभी नहीं होने चाहिए अगर कुछ चाहिए ना तो मुझसे बोलो मैं दूंगा पैसा कितना भी बड़ा क्यों ना हो रिष्टे नातों से बड़ा नहीं होता जाओ कहां जा रहे हो यहां चाहिए मेरी बुलिट कहां पर है आप पीछे आप प्चादू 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 अन्दाबा प्चादू तो मुझसे ही बिला अचादा प्चादू इस गाओ को प्रगति की रहा पर ले जाए अले वाली हमारी युवा नेता सरपंच नाग लक्षमी आज किसानों की समस्यां सुथाएंगी जो आप में से निकम में सर्पंच ने विकास सका कोई काम ही नहीं किया लगां में लगां दे लगां दे तुछ से पहले मैं मेरे पापा उससे पहले सिटी हमें ले डूबेगी तू अपनी बात कर उन्होंने विकास किया है मैं और विकास करूंगी हाँ चलने दे इतनी पढ़ाई कि मैंने ताकि अनपड़ गवारों का भला कर सकते हैं वाश वाश एक दिन पारलोमेंट में जाओगी तुम शायद प्राइम मिनिस्टर बन एक काम कीजिए मेरे रहते आप जबाब देंगे तो कैसा लगेगा बैट जाईए मैं हुना देखिए फसल पर कीड़े लगना हर दिन की आम बात है कीड़े फसल क्यों खाते हैं पेट भरने के लिए कभी मेरी तरह अपना दिमाग लगाया होता तो फोकट के दुखने ने र किड़ों का तो पता नहीं पर हम किसान भूख से मर जाएंगे क्या प्लान है नाका लक्ष्मी आंखे खोल दी सबकी यह सारे किसान तुम्हारे नाम का मंदिर बनाएंगे यह ताली बजाओ नेक्स्ट एवरो मा के दी तोलो कोतं द आलने वडिले नने एंटे आदी आदी ने कन्नित पर फ्कॉ प्ता ने कन्नित तो एंगे सारे माईक सतावा हा है सब्सक्राइब तो मैंने किया है सब सरपंच ऑफिस पहुचो बहुत काम बाकी है भी चलो ना यार किसी को कदर ही नहीं है वाव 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 सूपर क्या वाड़ो एडवाईज दी तुमने दिल खुश कर दिया महान नागलक्षमी आज तक मैं तुम्हारा टैलेंट समझ नहीं पाया मुझे माफ कर देना प्लीज इस देश का तुम उजवल भविश्य हो कसम से उस जमाने में और इस जमाने में तुम हे ना हह यकीन हो रहा है ना हो रहा है नागलक्षमी का नारा लगाओν जैनागलक्षमी बूलो ना इसके नागलक्षमी ना तुझे क्या बता President of India होता है देशह possono कुछ जादा है नहीं हो रहा है, feeling important है, नागी शब्द क्यों बंगे राजल, नागे लक्ष्मी को सपोर्ट कर रहे हैं अच्छी बात है, उससे शादी कर लो, अच्छी जोड़ी है क्या गा है? करा राजू बापह, अपोग किसी पफोन आ रहा है, ऐख़ो लार है तुसे रामुचाचा हूँ, अकर बात कर लो हाई बटा!! हाई पाबा, इध इटा खूल या बाबा, अहाँ गड़, टाइम पर उठता हूँ.. ताइम पर खाना खाता हूं, टाइम पर सोजाता हूं. आप वहां डूटी निभाओ, मैं यहां डूटी निभाता हूं. अए वाँ, तो सुबर से हॉस्पिल में हूँ हूँ. ओ, सुबर. ओके, आएल सी यू. ठीक है, बाबाए. चलो रखता हूं, बाई. पापा, पापा, एक मिनिट, कुछ बात करनी थी इतना है अर्सा हो गया है, पापा, कैसे हैं इमले, रोज तो बात करते हैं हाँ, ठीक है, लेकिन सामने से देख fortsतem है अर्सा हो गया आपकी तेख्या है ना, अभेशागी तरफ या और क्या चाहिए मैं भी ठीक हूँ, कुछ और बात करो ना पापा अच्छली पेशेंस वेट कर रहे हैं बिटा, मुझे जाना होगा ओहो, सॉरी सॉरी, लेकिन टाइम पर खाना खा ले ना पापा ठीक है न, क्या है कि अब सीधा भी नहीं है न, खयाल रखने के लिए क्या का, कुछ नहीं, कुछ नहीं, बस अपना खयाल रखना, ठीक है आज तक मैं यह सब कहता रहा हूँ तुम से और आज तुम ही है कह रहा है बस कहने का मन किया पापा स्वीट, हम, ओके बिटा, बाई बाई आप सब काव वाले अपनी जमीन खाली करके इनके हवाले कर दीजे पर क्यों करें, पिछली कई पुष्टों से ये जमीन हमारी है अब ये किसी और को क्यों दे और कोई चारा नहीं है, इनके पास डॉक्यूमेंस है तो मुझे मदद करने ही पड़ेगी इनके मदद करना मेरा फर्ज है ओ, मैडम की पंचाया चल रही है जमीन असली मालिक को ही मिले, यही सरपंच का काम है मैं आपको दूसरी प्रोपेटी दिलवा दूँगी, ये भी तो सरपंच की ड्यूटी है लेकिन इससे तो हम सड़क पे आ जाएंगे सरपंच साहिबा, मैं आपे भरोसा करके आपके पास आया हूँ आपको हक मिलेगा रोट पे फैके गाए ने, उसके बाप की प्रोपटी असले, अब भी दिखाता हूँ अरे, इतनी क्या जल्दी है, मेरी एंट्री बागी है, अट अटो क्यों रहे मैडम, किसी और की जमीन किसी और को कल तो तारिफों के पुल बांध रहा था, आज एचाना काटे क्यों बोरा है है ना गिर्गिट कहीं का ए, तुझी क्या प्रॉब्लम है मेरे पूर्खों ने इनके पूर्खों को ये जमीन दिया इस मंदिर से लेकर उस नदी तक फैली हुई 500 एकड की जमीन हमारी है और इसमें से 50 एकड हमने इनकोद ये बास सरपंकी को समझाईए बक्वास बहुत हो गई, कोई प्रूफ है? वो भी दिखाऊंगा सुनो मेरी मोटर साइकल ले जाओ, प्रम्मों से मिलो लॉकर के तीसरे खाने में जमीन के कागज है लेख आओ शाकल क्या देख रहे हो, लेख आओ थोड़ा सबर रखो, आता ही होगा तुम्हारा सुबूत ये देखो, आ गए असली कागजा अब हो जाएगा दूद का दूद और पानी का पानी चोर को याद आएगी नानी, लाई अंकल, परी गड़ पड़ी लिखी तो होई, तुम खुद पढ़ सकती हो फिर भी समझ में आए तो आप अखील से पढ़वा लो बंगार आजुना हमें बचारिया, वरना ये तो हमें बेखार कर देती मुझे पागल बोला, आई विल के लिए हूँ, और कात मेरे सब रुख जाओ, उल्टा चोर को उतवाल को डाटे, खुद की गलती क्यों नहीं मानती किसी की शकल देखके उसके कपड़े देखके गलत का साथ दोगी, तो पबलिक तुम्हें रोट पर ले आएगी बंगा राजू, यह क्या कर रहे हो? गरीबों के साथ कभी खिलवाड मत करना यह क्या पागलपन है? यह पोस्ट का रोब, होकट का भाशन, काम नहीं आते सुनो तो जाओ यहांसे, घर जाओ आंख और दिमाग खोल कर फैसले करो बंगा राजू बंगा राजू तुम भी यहां आ गई? अकल नहीं है, क्या? क्या कर रहे थे? रो रही है, सब के सामने बेज़दी कर दियू उसकी जानकर नहीं किया, बस बात करते-करते थोड़ा घुसा आ गया हुझे तुम्हारी गलती की वज़े से रिष्टा बनने से पहले ही तूट जाएगा कैसे मनाओगे उसे? आप देखो रुक जाओ नागलक्षमी, जरा सुनो तो ये पूरा प्लान हमारी सरपंच जी का था हमारी ग्रेट सरपंच नागलक्षमी इनकी कोई गलती नहीं है बलकि यहाँ पर गलती मेरी है मैंने अपने कागस घर पर रखे थे इनके इस छोटे से नाटक से हम दोनू की गलतीयां सामने आ गई न्याए दिलाने का ये तरीका हमारी सरपंच ही सोच सकती है ये प्लान कब बनाया? सच मेर इतनी खरे खोटी मैंने सुनाई लेकिन इन्होंने मुझे एक शब तक नहीं का साक्षा देवी है ये सोनी का दिल है तुम्हारा नागलक्षमी सच में तुमने मेरा जमीर जगा दिया अब इन सारे लोगों को उनकी जमीन के दस्तावेस दो ताकि इनको वो महसूस हो जो मुझे हुआ आग लगाने वाली है तो आओ नागलक्षमी चलिए सब आगे आजाएए सभाए के रखना है अगी अब हम सब मिलकर नागलक्षमी जी का जय जय कार करेंगे जाए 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 अब देखना तेरे फॉलोवर्स कितने बढ़ते हैं बात करने में थोड़ा अक्डूसा है पर देल का बहुत अच्छा है आई लाइक हिम नाइक हिम मसली जाल में पस रही है मेडम मेडम सर्पंश मेडम इतनी आपनी सुर्स पर भरोसा मत करना आपकी उमरी क्या है आप सर्पंश है कोई छुटी मोटी हैसी नहीं आप इती पड़ी लिखी हैं बहाग्यानी हैं आप यहां के राजा जैसी हैं और वो मामुली प्रजा है मुझे सब पता है एक नंबर का आवारा है सबसे बड़ा छे छोड़ा है पर मैं उसे पसंद करती हूँ अरे हां तुम यहां नीचे कैसे आ गई ऐसे आई रभू हां बात क्या है रभू जरा वहां देखिए उन दोनों को मिलानी की बजाय उन्हें दूर कर रहे हैं उन्हें इसी वक्त उपर बुला लीजिए इतने अल्प समय में उसे बुलाना असंभव है तो फिर मुझे नीच हारी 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 लड़का मैंने पहले ही देख लिया है बस सही वक्त का इंतजार है कल पूजा के बाद उससे ये बात करूँगा ठीक है कल में रमेश को सपने में किया उसका वादा याद है मेरे मरने के बाद भी अपनी जबान पर कायम है सुपर्ब चॉइस है जो हमें चाहिए था वो सार एक गुण है इस लड़की में शादी के बाद दुनों एक साथ कैसे लगेंगे जैसे हम लगते थे देखा उसका चेहरा पुनम के चांड जैसा खिल रहा है उसका सरल मन गुलाब की तरह महिपता है सुन्दर्ता और सादगी का अनोखा संगम है ये नड़की बिल्कुल तुमारी इचा भी है अहां सही कहा ये हमारा सपना है और जरू पूरा होगा शादी के बाद तो हमारे पुटे के भाग खुल जाएंगे जाओ पुझा खत्मोने से पहले उससे यहां ले आओ हाटो लेकर आता हूं न मैठो बिटा है है अधिक अधिक टेल्स चल जल दी प्रदा है अधिक हार गार जोड़का और बंगाराचो हापत्मा मुझे तुम से बात करनी थी मिल सकते हो कहां हो तुम हमारी नारियल के बगीचे में अचा ठीक अब याता पंगार राचो है बोलो क्या बात करनी थे शर्मा गयो रहें दरसलों क्या हुआ बोलो ना है जह बोलो चाह wires कोitsuं कर रहें छूआ को जग sack करू दो है जह मुझा जह कर भान सु क्या कोर भान कि खचके लघँ गना है तो है यह ए लड़ने आया हो या डांडिया खेलने आया हो हाँ दू एंड वन का पावर देगे हाँ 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 वज एंड भी हाँ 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 यह हाँ यह जो कि भी झाओकी। कर दो कर दो पूजा के बीच बिखन आपके पिताजी के लिए बहुत बड़ा संकट लाएगा यह गलत हुआ पूजा में विखन डाल दिया दिमाग नहीं है यह बनाओती है पापा ऐसा कुछ नहीं है यह लेके जाओ इसे ले जाओ जाओ कभी माफ ने करूगी समझता क्या है खुद को ए चलबाद शार मानी चाहिए तुझे बाद दरसल बात यह है कि उसने मेरा अपमान किया इसलिए बंगा राजु ने उसे सबक सिखाया उस दिन का बदला लेने वो आया था सुनो बिटा वो क्या है नाग लक्ष्मि को मेरी फिक्र हो रही थी इसलिए उसने ऐसा किया तू दोस्त है इसलिए तुझे छोड़ दिया परना आज उस मंटप में तेरा सर काट देता बीस लोग मिलकर एक आदमी को नहीं मार पाए भगा कर लाए भी तो उसी यगजे के पास पूरे गाओं के सामने तमाशा बना दिया आज़ अगर में वहा नहीं होता तो सालों की मेहनत पर पानी फिर जाता उसका मरना क्यों जरूरी है पता है ना अरे बताना मंदिर में छुपे खजाने के लिए गारेक्ट ताइम पास के लिए उस भंगार राजु को मारने के लिए नहीं कहा है तुम लोगों को यह खेर लगता है क्या उस माइनिंग आफिसर को क्यों मरवाया था किसी वक्त आर्के लॉजिकल डिपार्टमेंट को इंफॉर्म करना होगा अनबिलीवेबल सर्थ उस ओफिसर ने बिल्कुल सही कहा यह कोई मामूली पत्थर नहीं है यह अद्भुच्चमतकारिक मणी है जो सालों से उस मंदर में छुपा कर रखी हुई है उनकी रक्षा के लिए खास शक्ति काम कर रही है उन मडियों को हासल करने के लिए उस खास रक्षा कवज को हाटाना पड़ेगा कैसा रक्षा कवज? बंगार राजू बंगार राजू? बंगार राजू का वजूद मिता दो बंगार राजू को मरना है होगा इस सब में तुमारे पोते की कोई गलती नहीं है इस दुश्मनी की शुरुवात मुझसे होई थी वज़ा तो तुम जानती ही हो तुम अपने आपको दोश्मत दो सब किसमत की बात है तुम्हें इस तरह से दुखी देखती हो तुम उससे बरदाश नहीं होता उन आत्माओं को और कितना कश्ट सहना पड़ेगा अतिशिग्र उनकी आत्मा परमात्मा में विलीन हो जाएगी पोर्ण रूप से उनका स्थित्व समाप्त हो जाएगा लेकिन उन्हें परम्मोक्ष मिलने से पहले अपने अधूरे कर्मों का हिसाब पूरा करना होगा सुख और दुख दोनों भोगना होगा अभी बहुत सारे बड़े कारे करने हैं इने बस देखते जाओ शो आज़े नहीं शे, क्या फालतू दोस्त है तुम लोग एक गेम नहीं जीच सकते हैं कितने दिनों से हमने पार्टी नहीं की थी आज जब पार्टी की ये तो जम कर पी था है फुल नाइट क्या है सच है नागलश्मिन इसको कान के नीचे बजाये था सोलाले सच है तुम लोग ये गेम से सन्याज लेड़े तेरी चाल अरे मेरे लिव रख रको देखा तुन्हे नागलश्मिन इसा जड़का दिया है कि दिल में गड़़़़़़़़़़़़़ चार सुवीज़ का जटका बोल अरे रूख क्या कर रहा इतना दिल पे नहीं लेते अच्छे किक मिलती है यार जब बोल, किसकी बारी है? वो बिचारा तो परेशानी में पी रहा है, उसे रोकना चाहिए था ना? गम में पी रहा है बिचारा यह सिर्बारी हो रहा है मैं अरे बंगाराजू पता सब क्या बोल रहे हैं नागलक्षमी ने तुम्हें सब के सामने थपड मारा हुआ रहे किस सुसां है इसमें ऊ Smoke a में ऐुजा हुआ कि उसे हुआ में करुच्छा तर्फ़िर इस मếnें सबसें मार पीट का रहा है है इसकी बेंक ़िमें उसे रोकने की बज़ारी है कि इतने सीरियस की हो गए जबता है चला आजा आजा जो लूब मैंने गूदभार एकी लिस्ट बना भी है बोलता जा अलदी चार किलो दो किलो कर तीन किलो केसर आजा कर दे शास्त इसकी आगया नहीं देता शास्त रहा तुमारा राशनाल ऐसा नहीं है करना मश्कार में समाज में आपकी थूठू हो रही है और आप यहां पर मिंड़ की तरह कूदे जा रहे हैं शर्म नहीं आती आपके जगा मैं होता तो खुन खोड़ा एंट किसने कि एब बताना मुझसे तो बोला नहीं जाएगा बता उसने का आप धिमाक से खाली हो काली दि लेकिन असा कहा क्यों नाग Lakshmi जब से सर्मच बनी है एक बार भी आपसे मिलने आई है क्या तो क्यों नहीं आई कोई बिजी बिजी नहीं बोल रही थी वह ना वहालत आतमी से मिलने नहीं जाएगी उसने का आपकी आपकी आप गुलाम लगता हूं तुम मुझे सर पर बिठा कर रखते हूं उसे बताना थे ना अरे आप गुलाम नहीं राजा है राजा लेकिन उस नकचड़ी लड़की को तो मूतोर जबाब देना है ना उसका एक आइडिया दूं क्या अभी गूद भराई के रस्म होने वाली है उसकी पूरी फैमिली को एक हफते के लिए अपने घर बुलाना है ना उसकी ऐसी खातिरदारी करो कि उसकी साथ पुछते तक याद रखे और क्या है यही करना है बुल जब से मैं सरपन्ज बनीओ फर बहुत बीजी रही हूँ मुझे कहा टूं काहे है के बीजी हो इन जोकर्स की मंड़ली के साथ गूमने का टाइम मिल जाता है लें मुद्से मिलने के टाईम पर बड़ी बीजी हो जाती हूँ राजू बहुत बड़ी आफ़त है उस दिन पुझा में विखने डाला उसकी शकल तक देखना नहीं चाहती हूं बस इतनी छोटी सी बात उस दिन आपने हम सब को बताया था उन गुंडों से उसका कोई नाता नहीं सच्छा ही नाग लक्षमी को समझाईए दरसल बंगा राज तुमने तो कमाल ही कर दिया सरपन्च जी का स्वागत है इसके क्या जरुदी तुम जो पंदारी हो सरपन्च वारों के लिए हूं परिवार के लिए नहीं देख रही हो नेताओं से दो कदम आगी है देख रही है वेल्कम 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 उस दिन मंदिर में दुश्मनी पर लेक्चर दिया था आज ये घर पर आगी ये लड़की नहीं आफ़त है ये सला उस दिन धपड को याद करके शराप पिये जा रहा था और आस तारीफों के पूल बांद रहा है अगर नागलक्ष में गुरू है तो हमारा भाई गुरू आगे क्या होगा तो हुआ है है तो है शॉरी अधर आसर थांक्स कहना था थांक्स किसलिए उस दिन पापा की हेल्प की थी ना उसके लिए थांक्यू समझा नहीं कुछ यादे ना उस दिन अंकल की तरफ से गुंडों की धुलाई की थी इसलिए आज बिल्ली बनके आई नागलक्ष में इतना प्यार यह पटे की नहीं ना पटे नहीं दूंगा चला हां हुआ है है अच्छा हुआ दूनों थड़ा करीब आने लगे आखेर पोता किसका है अरे सुनो कुछ कहना था अरे एक मिन्ट को कुछ बात बता नहीं है अरे अंकल हाथ उपर करो अरे यह खर एक युक्रेंद रशीय का बॉर्डर है भार हिटा पड़ा का आडर है वहाँ जाके खिलना हागी दर से लड़की हो इसलिए वार्निंग दे रहा हूँ वो किसी एक का होगा ये बाद तो तुम भूली जाओ बच्पन में जब वो गोपियों को घुमा रहा था तब बच्या समझ के लेड़को किया ये कनया एक राधा पे टिकने वालों में से नहीं है ये रसीला है अगर कोई धांके बात है तो जल्दी बखो सर पैच का टाइम बेस्ट मत क अगर तो लेड़ी सिंग हम बन जाओंगी एक पंजा मारा ना सारी आशे की बूल जाएगा ये जो स्थंड़ना मत होने दिना अल्द बेस्ट मेरा आशिर्वाट लोगी अच्छे रहने तो इतना भी बुट्टा नहीं हुँ हाँ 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 हमारा वेजू बावरा हो गया है हमारा बेजू बावरा हो गया है इसके नाग लक्षमी तु मेरे घर की लक्षमी बनेगी हाई बंगाराजू आइ तुम भी इतनी अच्छी देख सकती हो सच में हैं सकें आज फ्री हो क्या तुम इंके बास क्या काम है ये तो फ्री है तेरी तुम ने ने मुझे बहुत काम है कि मैं चलता हूं बाइब बाइब एक या सब फोन में लगे पड़े हो इतारा हूं या वाज है दीदी मेरे साथ गेम खिलना चाहोगे ये कौन सी गेम दीदी लुका छुपी चोर पुलिस लुका छुपी और चौर पुलिस मतला ना पक्रूं वो छुपे वो पकड़े मैं देख रही हो यहीं चुप कर रहाएगा हीरो ओकी तो फिर तुम भी हमारे साथ खेलो हमारे साथ तो नहीं खेलते लुका छुपी और जोर पुलिस वाला गेम येरो फीवरिट है तुम्हें गेम खेलनी है या इन पर लाइन मारनी है वान तू थ्री यह तीन आउट होगे औ वाल लाल गोपान हाथ में हाथ डाल दिया हां हम दो ही बचे हैं सब यहां आजाओ जदी आजाओ आजाओ यहां हो तुमने कैसे किया था ऐसे और मैंने ऐसे तो डाइन किस पर आया अहां होई तो गलती से मिस्टेक हो गई ना आजाजा आजा आजा बच्चा फूल फोकस है तुम उदर फोकस करो लाता तुम कांटिनू करो अकड़ बकड़ बंबे बो असी नबबे पूरे सो रोशन जाओ पूरा मैदान कुलिर कर रा है ते अपनी फिल्डिंग लगाएका अकड़ बकड़ बमबे बो असी नबबे पुरे शो बंगागा राज हम बंगरा राजे चूप रहा है । आपकर्ब बेबो, असीनब बे पूरे सौ नागलक्षमी, जाओ चुपो वान, टू, ट्री, पूर, पाशीट सवेडिक डइटैरराटराटराटराटराइब। याद, अज तो में फिल्म देखने को मिलेगी? याद, याद, बाएका मुझे इनाकलक्षमी, नहीं किस दो कि दो कि दो है, नाकलक्षमी, आने इस तरफ, यहां जाओ, जूप जाओ, मेरे पास, यहां पराओ, जाओ, मुझे देख और, गपाओ, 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 मुझे देख नुखुग। 98, 99, 100, ready or not, here I come, चुपो! देखना कहीं बार तो नहीं है जाओ देखो ना आ रहा है क्या है यहीं आ रहा है दिख रहा है क्या तुम्हें हाँ वो बाहर है तुम्हाद रहा हूँ तुम्हें कहा बाहर है मोटू बड़ा तेज है ओके उस सरफ चिपते हूँ क्या कर रहा है रिंग को देखो बहाँ जा कि देखो और है क्या ठीक रहा हूँ अधिया उट बंगा राजू यहां बहुत जगा है यहां कर छुप जाओ जगा कहा है दोनों के लेए काफी जगाया आजाओ छुप जाएंगे नहीं रूड़काएंगा कहीं नियतना दट्मा काचाने थे मामा लग पगले पंगा राजू यहला भया पगले लेदा अकर आम्मा रामा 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 इंग पिड़ते रियाक्स्ना आगे उंटली तो यूसे वाँ वाच्चम जूसे तो गंगा राचू रमांटे रावे यला वाया वो गंमा याटु वाइप तिरिगी अंदा मेन नडूमु जोपेंची रहा रहा अंटूंटे अधादे अधे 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 इनु ये मालो चेंचा को ये लो कुर्मी वादी पेस्टु जाने में लेजाके दरवासे की कॉंडी बंद करतेका उसके बद क्या करेका तूम तो जानती हूँ अंदर से दर्पासा बंद करती है नियत में खूट है इसकी कोशिश तो करके देखे नाग लक्षमी क्या हे पता चलीका अधे पाठा छेलगा पहले दालेगा फिर चिम्ट लक्ष्मी का गुस्ता ज्वाला मुखी की तरह भटेगा उसके बाद यह प्यारी बात है यह गहरा प्यार शादी के सपने बच्चे बच्चे सब खतम हो जाएगा सपने किये करा है पर पानी फिर जाएगा दबोच लाएगा आने दो से शुक्र है यह सबग हमर भर याद रखेगा नादलक्ष्मी इस करके अधिती हो तो और पता है नाधिती देवो भवा मेरी महमान ये केम हार जाए उससे पहले में खुद ये केम हार जाओंगा खुद को ही मै आउट कर दूँगा ठीक है ना हर्य आउट अब मैं बाहर जा रहा हूं वंगा चपी अच्छा लड़का है आज अच तक इसके बारे में इतना गलत क्यों सूचा बच्चों के साथ कहिलता है बोला हो और मासूं, इस पर तो प्यार आ रहा है मझे, जोला मखी तो दूर कॉंबी नी पूटा, मैरे किये कराय पर पाने फिर गे, एक तब यूज लेसो मंगा राजो की मौत का हवन है इसके मृत्यों का रास्ता सोच लिया है, सही मूर्थ का इंतजार है मुझे सही मौर्थ की जरूरत नहीं, बस एक सही मौक्य की जरूरत है मार तूंगा उसे, आने वाले चार दिनों के अंदर उस बंगार राजु की कहानी हमेशा के लिए खा ए, आदी, तुम बंगार राजु को मानने वाले हो तो तुने सब सुन लिया, सब कुछ जा के उसे बताएगा हाँ, बिल्कुल बताओंगा पिताजे आदी, मैं पच्चीस सालों से एक एक दिन परतिशूत की आग में जल रहा हूँ या तो तो उसका शिकार करना, या उसे मिरे लिए छोड़ देना ना हमारे पास वक्त है, ना ही कलती करने की कोई कुछाई आदी, संधिय जी आई आई, ना दिल पे निलेते नमस्कार अंकल, नमस्कार कैसे हैं आप, अच्छा हूँ रास्ते में कोई तक्लीप नहीं है, कोई खास दी ये नए करेक्टर कोँन है ये हमारे ब्रह्मों के संधी हैं कितने बात के बात मिले हैं अब टाइम मिला हम जरब बिजी थे जाए अंदर बैठिये आई आई अंदर चादे तुम इतना गुसा में क्यों हूँ, क्या हुआ गुसा नहीं तो क्या इंसे प्यार से बात करूँ ये क्या कह रही है, कोई ऐसे बात करता है क्या बार बार इनकी शकल ना देखनी पड़े इसलिए इस बहुत पहले इस घर में आप अंदर चाहिए ना अब इस लड़की को क्या हो गया मुझे भी समझ में नहीं आ रहा बीटा अखिर बात क्या है? आपने मेरी शादी ही क्यों करवाई? मेरी खुशी के लिए या फिर इनके घर में नौकरानी का काम करने के लिए ऐसा क्या किया इनों ने? ये पूछो क्या नहीं किया? मेरी हर एक चीज सेने प्रॉब्लम है सुभर देर से उठों, पती को नाम से बुलाओं, कभी टीशट पहन लूँ, रात को नाइटी पहनू, खाना बनाने में देर हो जाए या फिर खाने में नमक ज्यादा गिर जाए जो करूँ वो प्रॉब्लम जैसे कि मैं एक इंसान नहीं मशीन हूँ, ये शादी गले का फंदा बन चुकी है, ऐसा लगता है घर में नहीं किसी जेल में रहती हूँ लाता, धीरे बोलो, वो सुन लेंगे सुनने दो नहीं समझ गया ना, शादी करके इतनी टेंशन में जीना, उससे अचा कवारे रहके हैश करो सही का क्या क्या जब देखो दाथ दिखाता रहता है, कुछ काम दंदा नहीं के तरे पस क्या बढ़ों से ऐसे बात करते हैं, यही सिखाया है हमने तुम्हें एक बात बताओ लता, सुबह जल्दी उठने के लिए, पढ़ाय लिखाय के लिए, साफ सफाय रखने के लिए, बढ़ों से कैसे बात करते हैं इसलिए, या खाना बनाने के लिए बचपन से लेकर आज तक तुम्हारे ममी पापाने तुम्हें कितनी बात टोका होगा कभी तुमने उनकी बात का बुरा माना, ये तुम पर होता है कि तुम उसे किस तरह से लेती हो, तुम्हारे सास ससुरने भी तुम्हारी हरकतों पर तुम्हें बेटी समझकर टोका होगा, ये सोचकर भी टोका होगा कि इस बात को लेकर तुम्हारे पती से कोई अन बनना हो इन बातों के पीछे शिवेन के प्रेम को देखो, इस तरह गुस्से में रिष्टे नहीं तोड़े जाते हैं। अंकल आंटी, यहां आईए न, प्लीज। देखिए यह नया जनरेशन है, तो आप भी वक्त के साथ बदलिए। एक लड़की अपना घर छोड़कर बड़ी उमीद के साथ एक घर में जाती है, और वहां आपको अपने माबाब समान समझती है। आप भी खुश रहेंगे, और यह भी सुखी रहेगे। देखिए एक बात समझना बहुत जरूरी है अंकर, एक उमर के पड़ाव के बाद, जब हाथ पर चलना बंद हो जाएंगे न, तो आपकी मदद करने के लिए आपके पड़ोसी या आपके रिष्टेदार नहीं आने वारे हैं, बलकि उस वक्त कौन साथ होगा? उस वक्त माबाप साथ होंगे, और यही सच्चाई है, अलग रेने से हल नहीं निकलता, सबके साथ रेने में ही सुख है, वादा करो, खुच से वादा करो, पिगड़े हुए रिष्टों में फिर से मिठास खोलोगी, हाँ, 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 यह क्या, बिठाब, सारी पापा, क्या रहे, इनका मेरोडामा अब तक चल रहा है, अरे, किसलिए बोला, अगर शांती से जीना आना है तो शादी के जंजट से दूर रहे, इतनी जल्दे तो गिरगड़ भी अपना रंग नहीं बदलता, किस सोच में डूबे हो, कोई परिशानी है, कैसा होता है न इंसान, जिन्दा रहते हुए जीवन का मुल्य नहीं समझ पाता, मरने के बाद समझ में आता है, मैं समझता हूँ, मुझ से पूछो, प्रेम और रिष्टों से बढ़कर कुछ नहीं होता है, ना अपनों के साथ र पाए, बड़ा मकान दो मनाया, लेकिन घर नहीं मना पाए, छोटी-छोटी बे मतलबी बातों पर कितना कलेश मझाते हैं ये लोग, जीवन है, तब तक प्रेम है, मरने के बाद तो बस फोटो में ही रह जाते हैं बंगाह राजे को जगडालू समझती थी, लेकिन वो रिष्टों को इतना समझता है, ये देखकर मन में उसके लिए रिस्पेक्ट बढ़ गई, सच कहूं तो मैं भी यही समझती थी, अपने बरताफ पर म्याद शर्मिंदा हो, उसने मेरी लाइफ बदल दी तुम दुनों भी धोका खा गई, अंदर राम बनके रिस्तों पर लेक्टर देता है, बाहर शाम बनके शादी को फालतू बताता है, अरे इंसान है, नो वे, मेरे पापा ने कहाँ, अच्छा लड़का है, तेरा पापा उससे कम बेउकुफ नहीं है, मेरे पापा के भार में इतने बड़े गोल्डेन चांस को छोड़ा के से, मारने से पहले सोचूंगी नहीं, तो क्या उसके लिए तुम मेरे राम नम सप्या करेगी, सौरी हैं सौरी, ठीक है कल उससे मिलो, और मिलके उससे ये कहो, कि मुझसे मिलने के लिए तुम मेरे आम के बगीचे में आजाओ किसे, और ये भी कहना कि वहाद तुम दोनों बिलकुल अक्यले होंगे, बहुरे की तरह उड़ता हो आएगा, अगर तुम्हारे साथ उसने कोई गंदी हरकत नहीं की, तो ना सिर्फ मैं तुमसे हमेशा के लिए हार माननूंगा, बलकि तुम्हारा कन्यादान करके, होने वा पर आवाला से, हां मांग लूँगा, पक्का ना, मेरे हारने का सवाल ही नहीं है पर मांग लूँगा, लेकिन सोनो, ज्यादा ओर एक्टिंग मत करना है, वरना उसे शक हो जाएगा, रामा कॉम्पेटिशन में बहुत एवोड़ जी चकियों, देखते जाए, देखते जाए बंगा राजू, यह रोज रोज क्यों करन्ट मारे जा रही, अब कान सा कांट किया, थोड़ा पेट्रोल छिड़का है, प्यार की चिंगारी नफरत में बदलेगी, बस अब बारिश ना जाए, मन होस, अगर एत्राज ना हो तो कल हम आम के बगीचे में मिल सकते हैं, आम के बगीचे में, आहां, ओके, कौन-कौन जा रहा है, कोई भी नहीं, तुम, मैं और बस तन्द हाई, मतलब तुम, मैं, और कुई नहीं, आओगे ना, हां, कल सुभा साड़े नौबजे, शार्प, आम के बगीचे में, फिक्स, ओके, ओके, प्लैन का मियाब हो रहा है, अले पापरे, बाउली होगी ये तो, आम के बगीचे में मिल रही है, वोगी अकेले में, कुछे-कुछे रहूं, पापा, मैं आपकी प्राब्लम समझ गया, टेंशन मत लीजे, मैं हूँ ना, मेरा राजा बे ए, बंगाराजू, यहां क्या कर रहा है, क्यों नहीं आ सकता, तुम भी तो आए हो, वो तो, हम बोर हो रहे थे तो, यहां टंग ले आ गया, भई-भई, मैं भी बोर हो रहा था, तो खेलने आ गया, इधर आओ, एक गेम खेलते हैं, कौन सा गेम, रणिंग रेस, वो कटा प इड़ वो saन पड़िक झाल चस्तुंट सा06ज सकते हो यह तो ओल झाल सर सकते हैं, वो यह तो रहाई थे खीड़िका, वो जिन्ना, बंगा राजु! जिन्ना, जिन्ना, जिन्ना! जिन्ना, जिन्ना, जिन्ना! कर दो! यह अपना ही बच्चा है, नंदी. यह अपना ही बच्चा है, नंदी. बंगार, राजू! चिननन तो ठीक है, ना छोट तो नहीं आई? न ठीकू. यह ठीक है? इसे कुछ भी नहीं हुआ, चिन्दा मत करो, ठीक है? और कितनी तिर तक सोता रहेगा, उठाओ ना इसे? अरे सोने दोना बिचारे को. ओ, अभे तक नहीं उठाओ. अरे साफिरा ना नहीं हुआ है. अरे साफिरी नहीं हुआ ना. अरे साफिरा यह उठाओ. रामू. कि अविए झालियू विए कि अटको प्राइब कर्दाद कर्दाद कर्दा एंग कि अब दो कि संभाल के क्या रहे उठ गया नौकर से कहो नहाने के लिए पानी गरम करे दादी गालियां देंगे अगर तुम्हारे बद्धेपद्वे कमी रह गए तो कितना जूर बोरी है कब दाली दे इने कि कि अबदने कि अबदने कि एप कि अब अब कि है कि आप एक गष्ट है जानुवर को नह ला रहा है क्या माफ की घलती हो है और यह कि मैं नह आती हूं पाई डालो कि अग्यूद है अग्यूद है कि अग्यूद है देखो तो कितने प्यार से इसका सिर्द हो रही है दहाने के बाद पूजा करने आ जाना पूजा करने? लेकिन क्यों? मैं कह रही हूँ इसलिए ठीक है? आरती लो आरती लो यह आज खास तुम्हारे लिए बनाया है खाओ प्रसाद खालो फिर हमें मंदर जाना है अब इसकी आदर डालो देखते हैं हलो हलो बिटा आई पापा इड़ी इट? टाइम पे उठा टाइम पे खाया टाइम पे सो जाओंगा असली हो गई? अब फोन की ड्यूटी हो गई हो तो हॉस्पिटल की ड्यूटी कर लीजिए तैंक्स पर कॉलिंग वेल्कम मिटा बाइ बाइ पापा से कोई ऐसे बात करता है क्या? मैं अपसे मिलना चाहता हूँ पापा मुझे आपकी बहुत याद आ रही है बच्पन में ये सारी चिठिया लिखे थी पर मैं उन्हें कभी पोस्ट में ही कर पाया पता है उनकी और मेरी दुनिया बहुत अलग है अमेरिका जाओंगा तो भी उनके पास मेरी लिए वक्त नहीं होगा और यहां पर वो आएंगे नहीं मुझे वो बहुत प्यार करते हैं पर पता नहीं क्यों जाहिर नहीं करते और जितना वक्त वो मुझे दे रहे हैं न उतना मेरी लिए काफी नहीं है तो मैं उनसे कुछ एक्सपेक्ट ही नहीं करता क्योंकि इससे कुछ फाइदा नहीं होगा इस रिष्टे की दोर और कम्सूर ना हो जाए, इसलिए मैं बेमनी सही लेकिन उनसे बात कर लेता हूँ सच कहूं तो लाइफ में खुशी जैसे कोई चीज रही नहीं है अपना दुख छुपाने के लिए हर चीज में खुशी ढूने की कोशिश करता पर अंदर से में कितना अकेला हूँ ये तो मैं ही जानता हूँ अरे आ गई पिटा कैसा रहा फंक्शन बहुत मजाया आओ खाना खालो अभी आई एक मिनेट फोन देखो बंगार राजू उठाओ अलो अंकल हाँ बोलो बिटा एक जरूरी बात करनी है क्या हुआ ये बात मैंने अभी तक नागलक्ष्मी को नहीं बताई है सोचा पहले आपसे बात कर लूँ मुझे उससे प्यार हो गया है अकर आपको एतराज ना हो तो मैं उससे शादी करना चाहता हूँ मैं नहीं जानता कि आप मेरे बारे में क्या सूचते हो पर मैं आपसे एक वादा करता हूँ जितनी इज़त मैं अपने माता पिता की और अपनी दादी की करता हूँ उतनी ही इज़त मैं आपकी बेटी की भी करूँगा अपनी बेटी का हाथ मेरे हाथ में दे दीशे मैं थोड़ी देर में तुम्हें फोन करता हूँ अहां ठीक है अंगल कट करो क्या जवाब दू बिटा आप इससे अच्छा हम सफ़र मेरे लिए ढूट पाएंगे क्या हाथ मूँ धोले खाना ठंडा हो रहा है आज़ा ठीक है तुम दोनों को एक दूसरे से प्यार हो गया मेरी तो समझ में नहीं आता तुम्हारे पापा से बात करता हूँ ठीक हो ना रामू हमारे बच्चों को एक दूसरे से प्यार हो गया है यू मिन लव? हाँ तो फिर सोचना क्या है? शादी करवा दो दोनों की फंद्रा तारिक का मुहृत है शादी की तैयारियां करनी होगी तुम्हें वाट? नेक्स मन्त फिफ्टींद को? हाँ वो कहते है ना चट मंगनी और पट ब्या जल्दी से टिकेट बुप करवा दो आई कांट काम टू मेनी सरजरीज अरे तुम अ एक काम कर रमिश उनकी शादी करवा के यूएस भेज दे हानीमून के लिए तीन मेने मेरे साथ भी रह लेंगे हाँ अरे तुम्हारे पापा भी अजीब है शादी के लिए अपाइटमेंट नहीं थी और का की हनीमून के लिए वहाँ भेज देना वो क्या है ना वो पापा बाद में है पहले वो काडियोलोजिस्ट है ऑपरेशन्स बहुत इंपोर्टन्ट होते है शादी का क्या हो जाएगे हम योईस जाकर आशिरवाद ले लेंगे ना एक ही बात है ये भी ठीक है ये सही कह रहा है अगर मैं जिन्दा होती तो आज ये शादी बड़ी धूम धाम से करवा थी तो अब भी क्या विगड़ा है तुम लेडीज में इंजॉय करो मैं आद्मियों में शामिल हो जाता हूं दोनों मिलकर धमाल मचाएंगे चलो अखिरकार बंगाराजू के शादी से लोग कितने खुश है दूसरी तरफ इनके बेटिया शादी रुकवानी के लिए हर तिकडम लगा रही है इनके बेटिये बिना ये शादी नहीं हो सकती अब वो ब्लेसिंग होता है वही तो बोला मेरे चलो काम चला लेंगे थैंक्यू हाँ चलिए आजयो अजयो और इने खाना भी ठूस ठूस के खिला ना अपना सारा ब्लैक मनी इनी भुकड़ों पर ही तो लुटाना है ना जडला तो जडला आजू के सयों के सउब अरे आओ बेटा कैसे हो मैं ठीक हूं आप कैसे हैं तो कैसा है यह इंविटिशन कार्ड है आप सबको आना है हाँ जरू रहेंगे और वाई सब ठीक हाँ अब सुन अमने दोस्तों के लिए बैसलर पाटी रखिया और तुझे आना ही पड़ेगा याद रख शादी होने तक क्या देख रहे हैं आप कुटों पर गौर करो कुछ बेचैन से हो रहे हैं तो मैं हो गया हूं उसकी शादी की खबर सुनके और आप कुटों की हरकतों पर रिसरच करते बैठे हैं कब खात्म करेंगे उसे उसकी मदद कर रहा है कोई कोई अंदेखी शक्ति उसके पीछे है कुछ नहीं है वहम हो रहा है आपको विश्वास नहीं हो रहा ना वह आ चुका है बंगार राजू की आत्मा यहीं है अब मिलेगा तिल को सुकून 26 साल से मुझे जिस दिन का इंदजार था आखिर आज वो तिन ना ही कया यह आप क्या कह रहा है पिताजी सत्य है एक ऐसा सत्य जिस पर किसी को यकीन नहीं अर 24 साल में एक पार शिवरात्री के दिन रुद्रा भी शेक करने के लिए यमलोक से एक आत्मा मृत्य लोक पर आती है उस आत्मा में इंद्र देव की महिमा यमराज का राध्रा और शिव की शक्ति होती है इस बार वो आत्मा कोई और नहीं बल्कि भंगार राजू की आत् मैं स्ञेन साक्षी हुँ अपनी आखों से उस आत्मा को दिखाए उस दिन मैं मोथ के जंगल से बाल बाल बचा था और तभी मैंने प्रतिग्या की कि उसकी आखों के सामने उसके पूरे कुन्वे को भस्म कर दोंगा अगर मैंने अपनी प्रतिग्या पूरी नहीं की तो ब्रांड भी त्याग दूंगा देखना चाहोगे उसकी आत्मा को अखना वाल अखना वाल अखना वाल जिरेखने वाल अब क्या करना है पिताजी उसके पोते को मारना है जब आत्मा उसके भीतर नहो उसे सिर्फ मारना नहीं है बल्के तरपां तरपा के मारना है जा उससे ढूंड निकालो वो आचरा जश्न मनाने आएका ये उसका आखरी जश्न होगा भाइका प्रस जब कि कैसे सिर्फ झालो वो आखरा हो जाखरी जश्न हो पार उसक benefते जश्नài के जब करदू वेरा है लाओ! विद्वाम्सम्चेस्तुन नदी मीको कनपिस्तुन ना चिन्न बंगाराजु कादो वाडिलो आपलो ना पैद्ध बंगाराजु आत्मा अब क्या करें इसे कैसे मारना है? मैं जानता हूँ किसने बेचा जुझे? किसने पेचाए तुझे? क्युम मारना चाहता है? क्लोल, किसने बेचाए? बोलना, उटना कुछ तो गर बड़े या मेरे पोटे को कोई क्यों मानना चाहता है। अब बस एक अंतिम युद्व बचा है। ओम नमाशिवाय। सबस्ताज तीन कॉफ़ी पिलाए। सत्यमा, तुम यहां, हमारे साथ चलो। आम, तुम चलो, मैं आता हूँ। जल्दी आना। इसको कैसे बताओं कि इसके पोटे को कोई मारना चाहता है। खांखांगा बना जाएगी। जायकाली। इसके अंदर जो चेन है, वो अभी मंतृत है। इससे, उसके तादा की आत्मा उसमें प्रवेश्ट नहीं करेगी। जाओ। क्या बात है, स्वागित करने पूरा गाउं खड़ा है। देखो, दुलन आ गई। जरा हटो। हटो बेटा। नमस्ते। बैठो, बैठो बेटा, तुम क्यों खड़े हो रहे हो। कल इसकी मूँ दिखाई की रसम है, आप सबको आना होगा। हाँ, जरूर आए। हमारे जमाने में शादी के बाद ही दुला दुलन को देख पाता था। ओल फैशन दादी, तू हो गिया। यहलो बेटा, आप। हाँ, आदी। हेए। कॉम्राचुलेशन्स जरा देखो तो इन बचपन से ही एक दूसरे के दोस्त है। ओ। हेए, यह क्या है? कुछ स्पैशल है क्या? मुझे दो, बाद में खोल लेना, इसे अब पूजा में बैठना है। शाह कल बंगार राजू के विवा का दिन है। हाँ, गलात, मौत का दिन। चल्दी चलो, पंदिची इंदिजाद कर रहे हैं। अनि नभी में रहे हैं। बंगार राजू, जल्दी से मंदिर पहुँचो, हम सब भी वहीं जा रहे हैं। आप इतनी जल्दी जा रहे हैं। अरे, जल्दी तुम्हे ही थी ना। बग पर पहुँच जाना। अरे, आदी, इसे लेकर जल्दी आ जाना। देर मत करना। आप जाईए। वही मिलते हैं। जरा सुनो तो, मैं मंदिर जा रही हूँ। मैं इसके साथ ही रहूँ, तुम जाओ। हाँ, ठीक है। चलो, तुम्हे मंदर जाना। भाई, जैसे हमने प्लैन किया था, सब वैसे ही चल रही है। राश को समंदर में फेक दो। मेरी बेटी बंगाराजू के प्यार के जाल में फस गई है। उससे ऐसी मौत मारूंगा कि देखकर मौत भी काप जाएगी। भाई, शादी की बाद छेड़ते ही अगर उसे मारा तो लोगों को शक होगा। शादी के लिए हां कहतो, मंडप में पहुचने से पहले उसे खत्म कर देंगे। और किसी को हम पर शक भी नहीं होगा। जब तक बंगार राजू के पोते को नहीं मारेंगे, हम आगे कुछ भी नहीं कर पाएंगे। बंगार राजू! बंगार राजू! क्या हुआ? क्यों चिला रहे? जरा देखो तो उन्हें! उसे जिन्दा मत छोड़ना। आप फिकर मत करो, ये काम मैं करूँगा। तू तो रहने ही दे, मनहूस। बंगरे को हलाल करने के लिए मैं खुद ले आया, फिर भी तू कुछ नहीं उखाड पाया। लड़की से फोन करवाकर उसे नारियल के बगीचे में बुलवाया, तो तुझे मारते हुए वो मंदिर तक ले आया। तू क्या भारेगा उसे? उसे अपने हाथों से मारूँगा। तो रमीश है। ये तो आस्तीन का साथ निकला। भाई, इस बार बच के जाने न पाए। जोग करना है जल्दी करो। वो बंगार राजु की आत्मा इस धर्दी पर कब किया चुके ये पता है तुम्हें। जो नरक मेरे परिवार को दिखाया, वो नरक मैं उसे भी जिखाऊँगा। मुझे चैन तभी मिलेगा जब उसके सामने उसके पोते को मरता हुआ देखूँगा। जिस वक्त उसके पोते को मारोगे उसी वक्त उसके दादा की आत्मा भी नश्ट हो जाएगी। क्या क्या रही है। उसे मारके फिर जीवन से भले ही मोक्ष क्यों न लेलू। भगवान ने मुझे हर वक्त इसलिए बचाया ताकि एक दिन उसका वद कर सको। तुम्हारी बेटी का विवाह मेरे बेटे से होगा। खाजाना तुम्हारा होगा, बतला मेरा होगा। मेरे कहने पर आदी बंगा राजु को शिव मंदर लेकर आ रहा है। जाओ जाकर बचाओ उसे। आदी? जाओ??? झाओ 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 मेरे में जा मेरे बंग इदित, ये यंगोठी अभी मंत्रित है, शादी में बंगार राजु को ये पहना देना, दादा की आत्मा उस पे प्रवेश नहीं कर पाएगी, अपनी बेटी को कहना उसे पहनाने को, जिससे हम पर भी कोई शक नहीं करेगा बचाओ उसे, घड़े-घड़े तमाश अमादे कुछ की पदद करो रहे, आपड़े जची पताड़ी है दो, जची ही पोगे रहो रहे, रुख जा वो उसे मार रहे और तुछ भी नहीं कर रहे क्या इसी में मैंने जिंदगी भर तुमारी पूजा की थी, यही दिन देखने के लिए रोज मंदिर हाती थी पहले मेरे पती की जान लेकर मुझे में सहारा कर दिया मुझे दुखी करके भी तुमें चैन में ही मिला, इसलिए आज मेरे पोटे की जान के पीछे पड़ गए क्या तुमें मेरी दुख बरी पुकर सुनाई नहीं ही दे रहे मर उसे, मर जाएगा यह चा चुपा दट रहा यह कहसान या है तुमारा तुमें कुछ करना होगा, उसे बचाना होगा, परना तुस्ते विश्वास उड़ जाएगा नहीं, लुक जाओ जाएगा जाएगा पुद्रा, वाण जो ए रहाँ. रहे, पंगा राजु, रहे, पंगा राजु, पैग्त रहा, रहे, रहे, संपत्, ये नहीं जहेत रहाँ, आन्यीग। तात्तनी चम्पाइब काथा नू रे, चिन्न पिल्लोड़ा, ये निचे यद्रा रे रा, रा, कपड़ा रे, वोधिले ले रा, चच्छुपाँ थाड़ा मेरा वेका आगया राबु रा, काट खे रख दो, आज दादा, बेटा, पोता तीनों मरेंगे रा, कर रखे रा, काट रे राग राफ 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 कर दिला में जा स्वा होका हम आा यही। इपड़िड ग्रपट्टाना ना मनवनि तोक्तावं रा? ना वंच्यानि तोक्तावं रा? हाँ?? ना कोड़का! चोड़ो, चोड़ो, बंगार्राजुन रा? इकके रही है नानना रा? नी मनवननी चपप पोड़। चपप बंगारों चपप याणी!!! हाँ!! खाइद न प्राइद पंकर राज में infinity पंग, प्रопाश्ट, हमनी, खंप से कह भी मेंeker तत बेदा गप ज्व पंकरीasy। तत जमने कहते गपके dalam में और कि यूऔ नही है जय हुखते हैं सेरो लेक सो नहीं के डिमिर रसेया छिवोफले कर दोड या जोड़ा वी आला बी आला के इनर्खर ना या लगाया। भी इनरर्खरूर छुब लो अया डे कर दोको मैं एंग! यह यह ना कोड़कनी रेंडनेन देब दीसाड़ राग खोट्टाओ यह खोट्ट्टी ना कोड़कनी खोट्टाओ जुषआ घंडने अुषण टर्वड़कनी यही एक गोट्ट्टट्टी थे अगुआ यह खोट्टी आखव लुषण यह खोट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट लुक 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 मार कमीने को मार जे तुझे मारने की हिंबत की इसने लुक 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 लुग लुके अधित यह बंगा राजू यह चोट कैसे लगी और अंकल आप अबरे अरे यह क्या नेने कुछ नियुक नियुद यह दो के बाद नहीं है पोट होगिया तेना ड्रामा हाख वाख हाख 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 हेए मानवने जोल गजतार रहा मेनो जंपैसन हाख जंपैसन यह नॉदर्नो मेरे पेठे को बारने की शाजिश्की तुन्हे दूने पाप चोडिये ना लाई शोड़ दिजे शुजे मारना चाहता था ये पापा छोड़िये ना हिम अचाशो हुई कि ये रिए पर बच्चे का लिटॉंगे जाए पाइव रूख जाए बचे जोल उंडिये एसा मत किजिए ए जाग लुक्षमिया रिये लुक्षमिया रिये लुक्र झाल थे मुना तो पापा पापा यह हुआ यह बंगा रहा हुआ पापा करिये हल के से हुआ एए कुछ नहीं हुआ मैं ठीक हूँ, आप टेंशन मत लो, हाँ, I'm okay, वैसे आप अचानक, मेरी बाउ है ना, इसने मुझे फोन करके जिम्यदारी का अइसास जलाया, पेली फ्राइट पकड़के में यहाँ गया, Are you all right? Everything okay? मैं बिल्कुल ठीक, दादी मा, क्या यह सच में आभी है, आप मुझे ऐसे कैसे छोड़कर चली गई, पताएं कितना रोया धाम है, फिर से मत चले जाना, यहाँ मेरे साथ ही रही है, पिटा, कौन कहां रहेगा, उसका फैसला इनके हाद में है, जो इस संसार में आया है, उसे जाना भी होगा, पापा, बोलो, लाइफ में फर्स ते मा को इतने करीब से समझा, दिल से देखा आपको, एक अलगी हिम्मत पैदा हो गई है मुझ में, अब यही हिम्मत, तुम्हें अपने बेटे में पैदा करनी होगी, बच्पन में तो तु इसे छोड़ के चला गया, लेकिन अब इसे छोड़ कर कभी मच जाना, हमारे जाने का वक्त हो चुका है, अब आज के बाद, ना हम तुम्हें देख पाएंगे, ना तुम हमें देख पाओगे, तुम सब अपना खयाल रखना हो, हमारी प्रथा बनाए रखना, जैसे मैंने इस गाउं और इस मंदिर की सुरक्षा किये, वैसे ही मेरे जाने के बाद, मेरा पोता बंगा राजू, इस गाउं का दायत तुम ने भाएगा, लोगों की खुशियों का खयाल रखेगा, जिस प्यार से लोग इस बंगा राजू को याद करते हैं, वादा करो वही इज़त तुम भी कमाऊगे, रिष्टे हम के शवचों दूर से लिपाते हैं, खैसर रिष्टे जिन्दा मर के भी रह जबते हैं, जीवन का है क्रहिं बस्तूर, अप्ले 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 लोग शे लोग जोग देले मौँ